हेलो दोस्तों, welcome to my channel pointourclasses। जैसे कि आप सभी को पता है कि हम आपके लिए कुछ ना कुछ मैटर लाते रहते हैं। तो एट्थ क्लास की साइंस स्टार्ट की हुई है, पहला चैप्टर हो चुका है, आपने नहीं देखा तो जाकर जरूर देखें। आज हम पढ़ेंगे सेकंड चैप्टर जिसका नाम है सूक्ष्म जीव मित्र व शत्रु। तो जो छोटे छोटे जीव हैं वो हमारे किस तरह से मित्र हैं और किस तरह से शत्रु माने जाते हैं, उन सभी चीज़ों को हम देखेंगे। सूक्ष्म जीव कौन से होते हैं? ऐसे जीव जिन्हें हम अपनी आंखों से नहीं देख सकते, मतलब कि बहुत ज़्यादा ही छोटे होते हैं। जैसे कि ब्रेड और रोटी जब सड़ जाती है तो उसके बीच में क्या है, छोटे छोटे छिद्र हो जाते हैं और जिनके बीच में सूक्ष्म जीव होते हैं। अब है सूक्ष्म जीव। सूक्ष्म जीव की गति करते हुए आपने कभी देखा होगा, पानी के ऊपर ये तैर रही होती है, ठीक है, हरियाली थोड़ी थोड़ी छपी होती है, वो सारे के सारे सूक्ष्म जीवों के बीच में आते हैं। सूक्ष्म जीवों को चार भागों में बांटा गया है, जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ व कुछ शैवाल। तो ये सारे के सारे इनके चित्र दिखाए गए हैं, दो पॉइंट एक से दो पॉइंट चार में आपको दिखाते हैं अभी। विषाणु क्या होते हैं? ये वायरस होते हैं, ये सबसे सूक्ष्म होते हैं, परंतु ये अन्य सूक्ष्म जीवों से भिन्न होते हैं। ये केवल परपोषी में ही गुणन करते हैं, अर्थात जीवाणु पौधे तथा जंतु कोशिका में गुणन करते हैं। कुछ सामान्य रोग जैसे जुकाम, इन्फ्लुएंजा व अधिकतर खांसी विषाणु द्वारा होते हैं। वायरस होते हैं तो उससे क्या होता है, जुकाम, खांसी ये चीज़ें हो जाती हैं, तो ये विषाणु वायरस के द्वारा ही होती है। उसके बाद में कुछ विशेष रोग है जिसमें पोलियो, खसरा भी विषाणु द्वारा ही होते हैं। उसके बाद में टीबी, तो ये सारे के सारे रोग विषाणुओं द्वारा होते हैं। उसके आगे देखते हैं हम। उसके बाद में ये आपके सामने डायग्राम बना हुआ है, ये जीवाणु होते हैं। उसके बाद में ये आपके शैवाल हो गए, प्रोटोजोआ हो गया, ये आपके हो गए कवक हो गए। तो कवक किस तरह का होता है ये भी आप देख सकते हैं। उसके आगे देखते हैं मित्रवत सूक्ष्म जीव। अब जो सूक्ष्म जीव पहले देखते हैं सूक्ष्म जीव कहाँ रहते हैं। तो सूक्ष्म जीव एक कोशिक हो सकते हैं, बहुकोशिक भी हो सकते हैं। सूक्ष्म जीव जो एक कोशिक होते हैं इनको शैवाल, जीवाणु या प्रोटोजोआ कहते हैं। बहुकोशिक होते हैं, ये कई शैवाल होते हैं, वह कवक होते हैं। यह बर्फीली शीत में उष्ण स्रोतों तक हर प्रकार की परिस्थिति में जीवित रह सकते हैं। मरुस्थल में भी मिलते हैं और ये दलदल में भी मिलते हैं। मतलब कि ये जो सूक्ष्म जीव होते हैं ये हर क्षेत्र में निवास करते हैं। सूक्ष्म जीव और हम, मतलब कि हमारे जीवन में सूक्ष्म जीव जो हैं इनसे हमें हानि भी होती है और ये हमारे जीवन में जो रोग लग जाते हैं उनका भी एक कारण होता है। तो सूक्ष्म जीव हमारे मित्र कैसे हैं, ये पर्यावरण को स्वच्छ रखने के लिए भी इनका महत्वपूर्ण योगदान होता है, ठीक है। उसके अलावा इनका उपयोग दही, ब्रेड व केक बनाने में भी किया जाता है सूक्ष्म जीवों का उपयोग। उसके अलावा मृदा की उर्वरता को बनाए रखने में भी सूक्ष्म जीवों का बहुत बड़ा ही योगदान होता है। दही में ब्रेड का बनना, इसके बारे में तो आपको पता ही होगा। दही पहले दूध होता है, उसके बीच में खट्टा लगाते हैं, तो उसके बाद में क्या है, दही के बाद में वह दूध से वह दही बन जाता है। उसके बाद में ये आप देख सकते हैं खमीर द्वारा उठी हुई मैदा और यीस्ट पाउडर के द्वारा मैदा। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स हैं छोटे छोटे आप देख सकते हैं। सूक्ष्म जीवों का वाणिज्यिक उपयोग क्या है? वाणिज्यिक का मतलब यह है जिसके द्वारा हम व्यापार किया कर सकते हैं। तो सूक्ष्म जीवों के द्वारा बड़े स्तर पर अल्कोहल, शराब और एसिटिक एसिड के उत्पादन में भी सूक्ष्म जीवों का उपयोग किया जाता है। उसके अलावा जो ये फ़सलें होती हैं, ये प्राकृतिक शर्करा में यीस्ट द्वारा अल्कोहल व शराब का उत्पादन भी इसके द्वारा किया जाता है। गेहूँ, चावल, फलों के रस द्वारा भी किया जाता है। उसके बाद में लिखा गया सूक्ष्म जीवों के औषधीय प्रयोग। तो सूक्ष्म जीवों का औषधियों के रूप में किस तरह से प्रयोग होता है कि जब भी कभी आप बीमार पड़ते हैं तो डॉक्टर आपको पेनिसिलिन का इंजेक्शन देते हैं, जिसके बीच में कुछ छोटे छोटे सूक्ष्म जीव होते हैं जो कि आपकी बीमारियों को नष्ट कर देते हैं। इसके अलावा प्रतिजैविक तथा एंटीबायोटिक जो दवाई होती हैं उसके बीच में भी कुछ ना कुछ सूक्ष्म जीव, सूक्ष्म जीवों के कुछ हम कह सकते हैं अंश उसमें मिले हुए होते हैं, जिसके द्वारा आपकी जो बीमारी है वो दूर हो जाती है। इसका यूज़ चिकित्सा में भी किया जाता है। उसके अलावा पशु आहार व कुक्कुट आहार में भी प्रतिजैविक मिलाए जाते हैं, मतलब कि पशुओं का जो आहार होता है उसके बीच में भी इन छोटे छोटे सूक्ष्म जीवों को मिलाया जाता है। वैक्सीन क्या होता है? वैक्सीन होता है एक तरह का टीका जो कि हमें बीमारियों से बचने में काम आता है, प्रतिरक्षी उत्पन्न करता है, मतलब कि हमें बीमारियों से लड़ने की ताकत देता है। तो ये वैक्सीन होता है, इसमें भी कुछ सूक्ष्म जीवों को ही मिलाया जाता है। ज़्यादातर ये लिखा गया जो मृत तथा निष्क्रिय सूक्ष्म जीव होते हैं उनसे जो स्वस्थ व्यक्ति के शरीर में उसको प्रविष्ट करा दिया जाता है और उनकी प्रतिरोधक क्षमता बढ़ा दी जाती है, जिससे कि उन्हें बीमारियाँ नहीं लगती हैं। तो ये वैक्सीन के बारे में बताया गया कि किस तरह से पहले पोलियो पहले हो जाया करता था लोगों को, पोलियो में किसी को चलने की प्रॉब्लम हो सकती है, किसी को और कोई प्रॉब्लम हो सकती है, पर बाद में पोलियो का टीका आ गया, पोलियो की वैक्सीन आ गई, जिससे कि पोलियो की बीमारी किसी को नहीं होती है। मिट्टी की उर्वरकता बढ़ाने में किस तरह से सहायक है? जैसे कि आपको पता होगा रासायनिक खाद, जैविक खाद, इन चीज़ों का यूज़ होती है और जो पौधा होता है उसको नाइट्रोजन की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है, जिससे कि उर्वरता में वृद्धि हो जाती है। तो नाइट्रोजन के लिए जो भी सूक्ष्म जीव है उनको मतलब वहाँ पे आहार मिलता रहना चाहिए ताकि वो जल्दी से जल्दी मिट्टी की उर्वरता क्षमता को बढ़ा दे, साथ में फसलों को भी फ़ायदा होता है इससे। पर्यावरण का शुद्धिकरण किस तरह से होता है? अगर आपने घरों में बगीचों की पत्तियों व फल सब्जियों का कचरा एकत्र करके उसके निपटान के लिए बनाए गए गड्ढे में डाल दिया तो कुछ समय बाद विघटन होने के बाद वो खाद में परिवर्तित हो जाता है, जिसे बाद में कृषि के अंदर यूज़ कर लिया जाता है। ठीक है, तो ये बातें इसके बीच में लिखी हुई हैं, कोई ज़्यादा बात नहीं है, एक एग्जाम्पल बताया हुआ आप देख सकते हैं। अब लिखा है हानिकारक सूक्ष्म जीव कैसे होते हैं? तो सूक्ष्म जीव जो होते हैं ये मनुष्यों, जंतुओं व पौधों में रोग उत्पन्न कर सकते हैं। जैसे कि आपको पता है पौधों में, पौधों के अंदर कभी भी रोग लग जाता है तो बाद में उसके ऊपर कीटनाशक दवाइयों का छिड़काव किया जाता है। अगर व्यक्ति के अंदर हो जाता है तो व्यक्ति को भी अलग से दवाइयाँ लेनी पड़ती हैं, एंटीबायोटिक लेनी पड़ती है। उसके बाद में लिखा मनुष्य में रोग कारक सूक्ष्म जीव, तो सूक्ष्म जीवों के बारे में लिखा है कि हैजा, सर्दी, जुकाम, ये सारी दवाइयाँ, ये सारी बीमारियाँ हो जाती हैं जो कि इन्हीं जीवों के कारण होती है। जैसे कि एक ये मादा इन्फ्लुएंजा मच्छर है जो कि अपने कह सकते हैं मॉस्किटो के द्वारा जो बीमारियाँ हो जाती हैं, मलेरिया हो जाता है, ये सारा मादा एनोफिलीज मच्छर के द्वारा होता है। ये पेपर में क्वेश्चन पूछा चुका है कि मलेरिया जो होता है वो कौन से जीव से होता है या कौन से जीवाणु से होता है, तो आप क्या कहेंगे, मादा एनोफिलीज मच्छर से होता है। उसके बाद में है ये मच्छर क्या करते हैं, जल में उत्पन्न होते हैं, जहाँ पे पानी रुका रुक जाता है वहाँ पे मच्छर इकट्ठा होने लगता है और धीरे धीरे ये क्या करते हैं, इकट्ठा होने के बाद किसी के भी शरीर में प्रवेश कर जाते हैं और उससे बीमारियाँ फैल जाती हैं। तो उसके बाद में ये सामान्य रोग लिखे हुए हैं, आप पढ़ सकते हैं, कोई ज़्यादा खास नहीं है। इसमें सूक्ष्म जीव बताए हुए हैं कौन कौन से हैं, उनसे क्या क्या बीमारियाँ होती हैं, ये किस तरीके से होते हैं, मतलब कि कोई वायु से होता है, कोई जल से होता है, कोई भोजन से होता है, कोई मच्छर के काटने से होता है, और इनसे बचाव के क्या उपाय हैं, उन चीज़ों के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया गया है। तो जंतुओं में रोगकारक जीवाणु क्या होते हैं कि कई बार क्या होता है कि जो भी जंतु हैं, जैसे कुत्ता हुआ, बिल्ली हुई या कोई भी अन्य हो गया, ठीक है, उनके क्या होता है, अगर ये सूक्ष्म जीव उनके शरीर में प्रवेश कर जाए तो उन्हें बीमारी हो सकती है। जैसे गाय में खुर व मुँह का रोग वायरस द्वारा होता है। गाय में अगर खुर लग जाती है तो भी उन्हें बहुत बड़ी बीमारी हो जाती है। पौधे में रोग किस तरह से उत्पन्न होता है कि पौधों के साथ साथ क्या होता है, पौधों में छिद्र हो जाते हैं छोटे छोटे, ठीक है। पौधों में छिद्र होने के बाद क्या होता है कि वो, वो सारी फसल को ख़राब कर देते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं नींबू कैंकर हो गया, गेहूँ की रस्ट होगी, भिंडी की पीत होगी, इनको ये कीट पतंगे ख़राब कर देते हैं। उसके बाद में लिखा है खाद्य विषाक्तन। तो फूड पॉइजनिंग क्या होता है? फूड पॉइजनिंग इसलिए होता है कि कई बार क्या होता है, एक्सपायरी डेट हो जाता है खाना, या हम कहें कि कोई भी अगर आप पार्टी के ऊपर जाएँ, पार्टी में जाते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे खाना बच जाता है, तो उसको कई दिन पड़े रहने देना, पड़े रहने के बाद क्या होता है, वो बहुत ज़्यादा दिन पड़े रहने के बाद उसमें विषैले पदार्थ मिक्स हो जाता है, मतलब कि जो सूक्ष्म जीव होते हैं वो विषैला बना देते हैं उस पदार्थ को। अगर किसी ने भी उसका सेवन कर लिया तो उससे फूड पॉइजनिंग हो जाती है, मतलब कि उसको उल्टी आ जाएगी या फिर वह मर भी सकता है। उसके बाद में खाद्य परिरक्षण। तो खाद्य परिरक्षण में ये लिखा है कि किस तरह से हम खाने को सही करके रख सकते हैं, मतलब कि किस तरह से हम कई दिनों तक पड़ा हुआ खाने को भी सूक्ष्म जीवों से बचाया जा सकता है, उसके बारे में बताया गया है। रासायनिक उपाय क्या है? नमक व खाद्य तेल का उपयोग सूक्ष्म जीवों की वृद्धि को रोकने के लिए किया जाता है, इसे परिरक्षक के रूप में काम में लिया जाता है। जैसे कि आपको पता है कई चीज़ों पर नमक या खाद्य तेल लगा दिया जाता है और जिससे कि उनकी रक्षा की जाती है सूक्ष्म जीवों से। नमक द्वारा परिष्करण बताई दिया, चीनी द्वारा परिष्करण कई बार क्या होता है, जैम, जेली या स्क्वैश परिरक्षण चीनी द्वारा किया जाता है। चीनी के प्रयोग से खाद्य पदार्थ की नमी में नमी में कमी आती है, जो संदूषण वाले जीवाणुओं की वृद्धि को भी नियंत्रित करता है। मतलब कि ये जितनी भी चीज़ें बताई हैं, इससे जीवाणुओं से बचा जा सकता है, जैसे तेल द्वारा सिरके का परीक्षण, या हम कह सकते हैं गर्म व ठंडा करना। दूध को गर्म व ठंडा करते रहेंगे, उबालते रहेंगे तो दूध के जो अंदर कीटाणु है वो मरते रहते हैं। उसके अलावा लिखा है भंडारण व पैकिंग, इसके बारे में तो आपको पता ही है। नाइट्रोजन स्थिरीकरण ये किसमें होता है? जो फ़सलें होती हैं उसके बीच में नाइट्रोजन की स्थिरता को बनाए रखने के लिए आपको पता ही है, जैसे कि आपके सामने एक डायग्राम बना हुआ है, इसके बीच में बताया गया है कि किस तरह से इसके बीच में कीट पतंगे आ जाते हैं, सूक्ष्म जीव आ जाते हैं और पौधे की नाइट्रोजन की क्षमता को बनाए रखते हैं। उसके बाद में नाइट्रोजन चक्कर है, तो नाइट्रोजन चक्कर क्या है ये आप देख सकते हैं। सबसे पहले नाइट्रोजन वायुमंडल में होती है, ठीक है। वायुमंडल से ये जीवाणु व नीले हरे शैवालों द्वारा इसका स्थिरीकरण किया जाता है। फिर यह मिट्टी के अंदर चले जाते हैं, मिट्टी से पौधों में आ जाते हैं और पौधे जो होते हैं उनको जंतु खा जाते हैं और जंतुओं से जीवों की मृत्यु हो जाती है और फिर ये वापस किसमें मिट्टी में ही मिल जाते हैं। मिट्टी में मिलने के बाद इनसे जो फ़सलें बनती है वो लोग खाते हैं और लोगों के खाने के बाद लोग मर जाते हैं, तो फिर ये सारे के सारा वायुमंडल में नाइट्रोजन चक्कर चलता रहता है। इसके बारे में बात की गई है तो आप डिटेल से पढ़ सकते हैं, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं समझ में आता है तो आप पूछ सकते हैं। तो thanks for watching this video, like this video and subscribe my channel. अगर क्वेश्चन आंसर में भी दिक्कत आए तो भी आप पूछ लें। Thank you.